Hello friends, welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे L and T Larsen and Toubro limited के एनालिसिस करेंगे और इस वीडियो में देखेंगे कल के दिन मीन्स यहाँ पे ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त को किस तरीके से अपना प्राइस एक्शन पैटर्न दिखाएगा और इसके इंपॉर्टेंट लेवल्स कैसे रहने वाले हैं। तो एल एंड टी आज के दिन हम लोगों ने जिस तरीके से कल एनालाइज किया था, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस के आसपास ये आ चुका है, ठीक है। तो अब यहाँ पे टेक्निकली इसको देखा जाए तो यहाँ पे हॉल्ट करना चाहिए, ठीक है, और यहाँ पे एक इनसाइड कैंडल जैसा सिचुएशन बनाना चाहिए, वैसा ही यहाँ पे आज के दिन सिचुएशन बनता हुआ हम लोग को नजर आया है। इसके पीछे हमारे पास दो रीज़न थे, हम लोगों ने कल डिस्कस किया था उसको वन बाई वन। एक रीज़न तो ये था कि यहाँ पे ये जिस तरीके से यहाँ से सेलिंग हुई थी, ठीक है, उस तरीके पे ये उसी तरीके से ऊपर गया और यहाँ पे यू टाइप पैटर्न बना दिया है, ठीक है। और सेकेंड सिचुएशन ये यहाँ पे था कि जिस तरीके से ये तीन चार कैंडल बनाया था और दो दिनों में लगभग लगभग thirty seven, thirty six hundred से थर्टी सेवन हंड्रेड का एक अच्छा thirty seven hundred, six, thirty seven forty का लेवल एक बहुत ही अच्छा दो दिनों में रैली दिखा दिया था, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे थोड़ा सा इसका रुकना यहाँ पे ज़रूरी था, क्योंकि इसके बाद निकले तो हम लोगों को ये ऊपर वाले लेवल्स जो है वो अच्छे से दिखा पाए और फिर प्राइस एक्शन पैटर्न बना के धीरे धीरे ऊपर की ओर निकल सके। तो दो रीज़न ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। एक तो ये यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था, तो ये इसको यहाँ पे रुकना था क्योंकि यहाँ पे गैप डाउन के बाद ओपनिंग हुई थी, तो यहाँ से एक सेलिंग पॉइंट बन गया था, जिस सेलिंग पॉइंट पे अगेन कोई भी शेयर जाएगा तो वहाँ से फिर से वो ट्रिगर होगा और इस तरीके से ये रुकेगा। अभी आगे क्या हो सकता है, तो आगे हमारे पास ऊपर की ओर स्विंग है। ये आज के कैंडल मतलब कल के कैंडल का जो हाई है ये इंपॉर्टेंट हो चुका है और नीचे की ओर देखेंगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पे थर्टी सिक्स हंड्रेड फिफ्टी का लेवल इंपॉर्टेंट है। तो इस पॉइंट के बीच में हंड्रेड रुपीज़ का एक रेंज है। इसके पहले इसने क्या किया था, यहाँ पे ये रेंज बनाया था, इसका वन इस टू वन देखेंगे, ठीक है, तो कहीं ना कहीं अभी आ, इसका वन इस टू वन का जो हमारा टारगेट है वो थर्टी सेवन हंड्रेड सेवेंटी के आसपास है। ये अभी अचीव नहीं हुआ है, तो ये जब यहाँ से ऊपर क्यों निकलेगा और ये लेवल हिट करेगा तब अचीव होगा। <clears throat> तो अभी हमारे लिए अभी हम लोग फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे चलते हैं और इसको आज समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि मैंने एक चीज़ बताई थी फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे कि अगर इसको फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम के हिसाब से देखेंगे तो इस तरीके से रैली किया है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेच हो गया। लेकिन अच्छी बात ये थी कल ही के दिन इसने यहाँ पे इस तरीके से पैटर्न बना दिया था। तो ये पैटर्न बना दिया मतलब ये लेवल अगर निकालेगा, ठीक है, तो यहाँ पे अच्छा ब्रेकआउट होगा। लेकिन हम लोगों ने बात किया था अगर आधा दिन यहाँ पे टाइम स्पेंड करने के बाद निकाल रहा होगा तो फिर से हम लोग को ऊपर की ओर एक नया ग्रीन कैंडल अच्छा देखने को मिल सकता है। लेकिन इसने निकाला नहीं और यहाँ पे बहुत ज़्यादा नीचे की ओर भी फॉल नहीं हुआ, तो ये हमारे लिए एक प्लस पॉइंट है। कल के लिए हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल्स रोल प्ले कर सकते हैं वो थर्टी सेवन हंड्रेड फोर्टी का है। अब चूंकि ये थर्टी सेवन हंड्रेड के नीचे आसपास ट्रेड कर रहा है तो थर्टी सेवन हंड्रेड फोर्टी जब भी जाएगा टच करने तो यहाँ से हम लोग को थोड़ा सा रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है। ये नीचे आएगा, हो सकता है बहुत ज़्यादा नीचे ना आए, ये टेन ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास आए, एक दो इस तरीके से कैंडल बनाए जिस तरीके से ये बना है एंड उसके बाद ब्रेकआउट दे दे, ठीक है। तो थर्टी सेवन हंड्रेड फोर्टी का ब्रेकआउट मिलेगा तो हम लोग जो ऊपर लेवल प्लान करेंगे, ठीक है, हम लोग यहाँ से थोड़ा सा चार्ट जूम आउट करके वो लेवल्स यहाँ पे देख लेते हैं, हमारे ऊपर के नेक्स्ट लेवल्स क्या होने वाले हैं।
तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन ले लेते हैं, 3740 का ब्रेकआउट मिलेगा तो सबसे पहले तो हमारे लिए 3750 का इंपॉर्टेंट लेवल है, क्योंकि अभी भी ये पिन पॉइंट थोड़ा सा दूर है। कभी भी मार्केट में बहुत ज़्यादा अगर कहीं पे गिरावट चल रही है और कोई शेयर ऊपर जा रहा है, ठीक है, तो अगर वो भी एक बड़ा शेयर है तो एक पॉइंट आप ध्यान दीजिएगा कि कोई भी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो या फिर थोड़ा वीक रेजिस्टेंस हो, अगर वो हिट होगा तो हो सकता है उस पॉइंट से भी सेलिंग ट्रिगर हो जाती है और वो शेयर वहीं पर रुक जाता है, ठीक है। तो इसीलिए 3750 का लेवल इंपॉर्टेंट है। एंड इसके बाद जो इसके ऊपर का लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो है थर्टी सेवन हंड्रेड सिक्सटी सिक्स का, थर्टी सेवन हंड्रेड सिक्सटी सिक्स का, ठीक है। तो ये दो लेवल हमारे लिए कल के लिए इंपॉर्टेंट है, 55 और 66 मतलब 70 के आसपास का। नीचे के लिए अभी अगर आप देखेंगे तो नीचे जिस तरीके से ये रुका है, ठीक है, अगर ये कहीं ना कहीं थर्टी, ये लेवल, लगभग लगभग ये लेवल है 3675 का, 3675 का ब्रेकडाउन करता है तो हम लोग इसको 3657, 58 वाले लेवल के आसपास आता हुआ देख सकते हैं। अब ये लेवल इस तरीके से निकाला गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। और ये कल के दिन अगर इस तरीके से अगर ब्रेक करता है तो फिर से इस जोन से, क्योंकि इसका 50% हो जाएगा ये लेवल, और फिर यहाँ से बाउंस बैक दे के जाने की कोशिश ज़रूर करेगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा, पसंद आएगा तो लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching this video.